हलो एवरिवान वेलकम टू अर्चना साफी कॉर्णर और मैं हूँ अर्चना काईज आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं इस तरह की पंप पॉटल्स जो की शांपू और लोशन की हमें मिलती हैं उन्हें हम किस तरह से पंप को अनलॉक कर सकते हैं और अनलॉक पंप यान को हलका सा उपर से प्रेस करना है और एंटी क्लॉक वाइस थोड़ा सा रोटेट करना है देखिए खुल जाएगा अब अगर मुझे इस लोशन की बॉटल में से थोड़ा सा लोशन ठोटी बॉटल में निकालना है या मुझे कहीं ट्रेवल करना है तो मैं इस तरह से तो कैर नहीं कर सकती क्योंकि अगर इस तरह से क्यारी करूंगी तो इसका कंटेंट कहीं पर भी निकल जाएगा लीक हो जाएगा तो मुझे इसे वापस किस तरह से मैं लॉक कर सकती हूं कितनी बार हमारे लिए बहुत डिफिकल्ट होता है कि इसे वापस कैसे लॉक करें तो मैं आपक लोशन की जो मैंने आपको दिखाने के लिए है अगर आपके पास बॉटल में कंटेंट है शैंपू या लोशन में तो आप पहले थोड़ा सा उसे प्रेस करके उसका जो अंदर पाइप होता है उसे थोड़ा क्लीन कर लें थोड़ा सा अधर जितनी बार आप उसको प्रेस करे के लिए उसका बाहर निकल जाएगा कंटेंट तो आप थोड़ा सा उसे प्रेस करके पहले क्लीन कर लें खाली कर लें और उसके बाद करें तो मैं आपको फिर से दिखा देती हूं किस तरह से लोग को हम अनलॉक करेंगे मीचे प्रेस करेंगे और एंटी क्लॉक वाइस यूसफुल लगे तो इसे शेयर करेंगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेजेगा और थैंक यू सो मच फूर वाचिंग